सीधा रुख करते हैं हमारे सहयोगी राकेश पांडे एक बार फिर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। राकेश, बड़ा सवाल यहां पर Mumbai Police की भूमिका पर।
बिल्कुल बड़ा सवाल है अनुराग, बड़ा सवाल है। और आप देखिए पुलिस स्टेशन से बाहर निकलने के बाद Payal Ghosh और उनके वकील नितिन सतपुते जी हमारे गाड़ी में मौजूद हैं। इसी तरीके से हम सफर तय करते हुए, बातचीत करते हुए आगे बढ़े थे, यहाँ पर पुलिस स्टेशन तक पहुंचे थे और अब हम जानेंगे कि दरअसल पुलिस स्टेशन में क्या कुछ बातचीत हुई है और क्या कुछ इनसे पुलिस के अधिकारियों ने कहा। सबसे पहले नितिन जी, आपसे सवाल, क्या कहा गया पुलिस स्टेशन में?
जी, हमें, हम तो अभी वहाँ पर जानकारी लेने के लिए गए थे कि जो ये एफ आई आर दर्ज करने के बाद वहाँ पर उसकी क्या डेवलपमेंट हुई, क्या इन्वेस्टिगेशन हुआ, ये जानकारी लेना हमारा राइट है। एक, एक दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट, रुकिए, रुकिए सर। अ, क्या जान-, क्या डेवलपमेंट हुआ, क्या इन्वेस्टिगेशन हुआ, इसके बारे में आज तक हमें कुछ जानकारी दी नहीं गई। इसके लिए हमने आईओ को मिलने आए थे। आईओ तो अभी मिले नहीं, लेकिन उनके सबॉर्डिनेट से हमने जानकारी ले ली है। उन्होंने कहा कि इनका बयान दर्ज करने के लिए इनका लेटर भेज दिया गया है जज के पास, मजिस्ट्रेट के पास। उनका बाकायदा अंडर धारा एक सौ चौंसठ के तहत उनका बयान दर्ज किया जाएगा। बाकी भी कार्रवाई चल रही है। उनके सारे जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस है उसको रिट्राइव के लिए भी उनका कुछ, अ, उन्होंने प्रोसेस पूरा कर दिया है। और दूसरी बात, इनका मेडिकल का भी रिपोर्ट, अ, अभी आना बाकी है। और, अ, उसके हमने ये भी मांग की कि उसको गिरफ्तार किया जाए। गिरफ्तारी के बारे में जो, अ, जो ऑफिसर ने हमको कुछ, अ, कॉन्फिडेंशियल बातें बताई है, तो अभी, अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकते, वो अवेलेबल नहीं है। पायल जी ने उनको फ़ोन करके उनसे पूछा था, तो उसके बारे में उन्होंने कल बुलाया हमें पर्सनली फिर से, तो और कल फिर से कल बुलाया हमको।
कल बुलाया गया है आपको?
तो कल वन टू वन बैठ के बात करेंगे, जो कंसर्न ऑफिसर है उनसे कल बात करेंगे, तो कल सामने सामने जो भी है वो प-, पता चल जाएगा हमें।
ठीक है, एक बात बताइए, 6 दिन हो गए, 120 घंटे हो गए, अगर Anurag Kashyap की जगह कोई और आदमी होता, कोई और इंसान होता, कोई और आम नागरिक होता, तो क्या इस तरीके से अभी तक पुलिस ने यह जहमत नहीं उठाई होती कि कम से कम एक बार थाने में बुलाकर उनसे पूछताछ कर लिया जाए, उनका बयान दर्ज कर लिया जाए?
बिल्कुल बिल्कुल, वैसे ही बात है, वाजिब बात है। मैंने भी आपसे ये सुबह यही कहा था, कोई गरीब आदमी या कॉमन मैन होता तो उसके ऊपर अगर बलात्कार का मामला दर्ज होता है, तीन सौ छिहत्तर के धारा के तहत मामला दर्ज होता है, तो पुलिस उसको मारते पीटते पुलिस थाने में लेके जाती थी, उसको बंद कर देती थी और उसको जेल में डाल दिया होता। और उसके तफ्तीश, उसकी इन्वेस्टिगेशन के बारे में सोचते नहीं है। पाँच साल के बाद, दस साल के बाद ये अक्यूज छूट जाते हैं, कोई एविडेंस उसमें होता नहीं है और वो बाद में मालूम पड़ता है पुलिस ने बिना तफ्तीशी इसको फाइल कर दिया था। और ये, ये केस में इतना एविडेंस देने के बाद भी अभी तक पुलिस ने उसको गिरफ्तार नहीं किया है।
तो News Nation की ये बड़ी कवरेज लगातार जारी है। Payal Ghosh से News Nation की एक खास बातचीत आगे भी आपको दिखाएंगे। रुक रहे हैं कुछ देर के लिए।